हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? दोस्तों, पितृ पक्ष में अक्सर खरीदारी को लेकर लोगों में परेशानियां बनी रहती है, असमंजस बना रहता है। आज हम बात कर रहे हैं कुछ ऐसी चीज़ों की जो उल्टा पितृपक्ष में ही खरीदनी चाहिए आपको। इससे आपके पितृ खुश होकर के आपको आशीर्वाद भी देते हैं और आपके बिगड़े काम बनने भी लगते हैं। दोस्तों, जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की। और श्राद्ध पक्ष है, आप सभी पूरे सच्चे दिल से अपने अपने पितरों पूर्वजों की आत्माओं को शांत करने के प्रयास में लगे हुए हैं, मुझे पता है। और श्राद्ध का अर्थ ही है सत्य को धारण करना, और जीवन का सबसे बड़ा सत्य है यथा पिंडे तथा ब्रह्मांडे। तैत्तिरीय उपनिषद के अनुसार मिट्टी से निर्मित शरीर के विविध तत्वों का मृत्यु के उपरांत ब्रह्मांड में ही विलय हो जाता है, पर मोह के धागे हैं जो छूटते नहीं हैं। मरने के बाद भी आत्मा में मोह माया का अतिरेक होता है और ये प्रेम ही उन्हें पितृपक्ष में धरती पर अपने पुत्र पौत्र वंशजों के पास खींच लाता है। वे आते हैं, अपना भाग लेते हैं। हमारे पितृ अत्यंत ही दयालु और कृपालु होते हैं और अपने पुत्र पौत्रों से पिंडदान और तर्पण की आकांक्षा रखते हैं, और जब हम उनको उनका भाग दे देते हैं तो वे चले जाते हैं। हमें पितृ ऋण से मुक्त करके चले जाते हैं, हमसे प्रसन्न होकर चले जाते हैं, हमें आशीर्वाद देते हैं दीर्घ आयु की, संतान सुख की, धन धान्य की, विद्या की, राज सुख की, यश कीर्ति की, पुष्टि की, शक्ति की, स्वर्ग और मोक्ष तक प्रदान करते हैं। दोस्तों, पितृकर्म के लिए इसीलिए हमेशा तत्पर रहना चाहिए। अपने अपने पितृ की तिथि पे नियमित रूप से आपको श्राद्ध तर्पण करना चाहिए और चाहें तो 16 दिन प्रत्येक दिन दक्षिणमुखी होकर के आप तर्पण कर सकते हैं। पितृकर्म के लिए गाय के दूध में पकाए हुए चावल में शक्कर, इलायची, केसर, शहद मिलाकर खीर बनाइए, भगवान को भोग लगाइए। गाय के गोबर के कंडे को जलाकर पूर्ण रूप से प्रज्वलित करिए और प्रज्वलित कंडे को किसी बर्तन में रखकर दक्षिणमुखी होकर खीर की 3 आहुतियां देनी चाहिए। सर्वप्रथम गौ माता की, फिर काले कुत्ते की, फिर कौवे हेतु ग्रास निकाल करके आपको खिलाना चाहिए। और इन ग्रास को निकालते हुए याद रखें कि आपका मुख दक्षिण दिशा की तरह ही हो। यम की दिशा है, पितृलोक की दिशा, और पितृ उधर से ही आते हैं। जो लोग भी जनेऊ धारी धारण करते हैं उनको सव्य करना चाहिए, यानी यज्ञोपवीत को बाईं तरफ के कंधे से लेकर दाहिनी तरफ के कंधे से लेकर बाईं ओर करना चाहिए। इसके पश्चात ब्राह्मण को भोजन कराएं, स्वयं भोजन ग्रहण करें और ब्राह्मणों को यथा योग्य आपका जो श्रद्धा शक्ति है उसके अनुसार दक्षिणा, उनका आने जाने का किराया, वस्त्र ये ज़रूर देना चाहिए। ये हुआ आपका रोज का नियम। और आपके आप चाहें तो ये रोज कर सकते हैं या सिर्फ महालया पे कर सकते हैं या अपने अपने पितृ की तिथि पर कर सकते हैं।
अब इतनी श्रद्धा से सब करने के बाद भी पंद्रह दिन मार्केट से शॉपिंग ना करना बड़ा दुखदाई लगता है, विशेष रूप से आज के युग में, क्योंकि जगह जगह लोग कहते हैं कि पितृपक्ष में शॉपिंग ना करें। अब बात करते हैं जब हम कलकत्ता शहर की, तो वहाँ दुर्गा पूजा ठीक महालया के दिन से ही शुरू हो जाता है। बंगाल हो, बिहार हो, गुजरात की बात करें तो गुजरात हो, महाराष्ट्र हो, इसमें डांडिया का जोर होता है। सभी शहरों में इनफैक्ट तो आजकल गुजरात और महाराष्ट्र की बात नहीं रह गई, चाहे बैंगलोर ले लीजिए, नासिक ले लीजिए, सभी जगह डांडिया का जोर बहुत पकड़ चुका है और लोगों को डांडिया में पहनने के लिए नए कपड़े, नए गहने लेने ही पड़ते हैं। ऐसे में समय नहीं बचता तो क्या चीज़ों की खरीदारी ना की जाए और चीज़ों की खरीदारी करना क्या गलत होता है? सांसारिक कार्य की मनाही होती है, जैसे शादी हुआ, मुंडन हुआ, गृह प्रवेश हुआ, नामकरण हुआ, मांगलिक कार्य नहीं किए जाते। लेकिन किसी भी शास्त्र में ऐसा वर्जित नहीं है कि शुभ कार्य नहीं किया जा सकता। पितृपक्ष में खरीदारी नहीं की जा सकती है। विशेष रूप से गरुड़ पुराण के प्रेत खंड में वर्णित है कि पितरी प्रीति मपन्ने श्रियंते सर्वदेवता, मतलब मेरे पिता के प्रेम से समस्त देवता भी धन्य है। पिता का आशीर्वाद आपको मिलता है। पितृ कभी नाराज नहीं होते अगर आप उनको उनका भाग दे देते हैं। विष्णु, वहीं विष्णु पुराण हुआ, पद्म पुराण हुआ, इसमें कहा गया कि पितरों को प्रसन्न रखने वाले पर परमात्मा की कृपा सदा बरसती है, आपका सौभाग्य जागता है और पितृपक्ष में खरीदारी अथवा शुभ कर्म करने में कोई विघ्न नहीं होता, बल्कि पितरों का आशीर्वाद की प्राप्ति ही होती है। बस ध्यान रखना चाहिए इस पूरे अवधि में पंद्रह दिन में आपको खरीदारी एक तो मुहूर्त पर करना चाहिए और पितृपक्ष में खरीदारी करने की मनाही वैसे नहीं है। नए कपड़े, आभूषण, संपत्ति, जमीन, वाहन, घर आदि खरीदना कहीं-कहीं वर्जित है, लेकिन ज्योतिष में जब पितृपक्ष में ऐसा संयोग बनता है जब आप खरीदारी कर सकते हैं, जैसे इस साल आपको सर्वार्थ सिद्धि योग और गुरु पुष्य नक्षत्र का महासंयोग बन रहा है, तो इन दोनों ही योग में नई चीज़ों की खरीदारी की जा सकती है। तो आपको कब खरीद खरीदनी है? 2024 में अगर आप पितृपक्ष में खरीदारी करना चाहते हैं मुहूर्त के अनुसार, तो वो है 23 सितंबर को आप कर सकते हैं, 26 सितंबर को कर सकते हैं और 2 अक्टूबर को खरीदारी कर सकते हैं। 23 सितंबर को सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है, जबकि 26 सितंबर को गुरु पुष्य का निर्माण हो रहा है और 2 अक्टूबर को फिर से सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है। तो दोस्तों, आपको अगर खरीदारी करनी है तो इन तीन तिथियों में कीजिए। इसके अलावा भी जिस दिन आपके पितृ के निमित्त श्राद्ध आप कर रहे हैं, अपने पितृ को एक लोटा जल कम से कम दीजिए। इसके बाद ही उनको अप, उनका भाग अर्पित करने के बाद में ही आपको अपनी खरीदारी आदि करनी चाहिए। क्या चीज़ खरीदारी करनी चाहिए जिससे आपको अच्छे बेनिफिट्स मिलते हैं पितृपक्ष में?
तो पितृपक्ष में पहली चीज़ होती है चावल। चावल की खरीदारी श्रेष्ठ मानी गई है। सिर्फ पूजा पाठ में ही नहीं, पितरों को प्रसन्न करने के लिए चावल या फिर कहीं अक्षत का प्रयोग विशेष रूप से किया जाता है। चावल के बिना वैसे भी कोई मांगलिक कार्य नहीं होता। और अक्षत का अर्थ होता है कभी क्षय ना होने वाला, यानी कभी नष्ट ना होने वाला। तो टूटे हुए चावल कभी भी पूजा में या आप पितरों के लिए प्रयोग ना करें। एक लोटा जल लीजिए, नया चावल जो खरीद के लाएंगे उसमें से दो चार दाने चावल के ले लीजिए। दक्षिणमुखी होकर के शाम होने के पहले, यानी अंधकार होने के पहले आप अपने पितृ को एक लोटा जल अर्पित करें। ओम सर्वेभ्यो पितृभ्यो नमो नमः, ओम सर्वेभ्यो पितृभ्यो नमो नमः, ओम सर्वेभ्यो पितृभ्यो नमो नमः। आप देखेंगे चावल का संबंध धन की देवी, सुख, सौभाग्य, संपन्नता आदि से माना गया है। शुक्र ग्रह से संबंधित होता है, यानी आपके जीवन में लग्जरीज लाने वाला होता है। तो जो भी जातक इन पितृ पितृपक्ष में चावल खरीद कर लेकर के आता है और अपने पितृ के निमित्त उनका दान करता है, वह सुख साधक को लेकर अहम भूमिका निभाता है। दोस्तों, आपको चावल का महादान करना चाहिए। कहीं पर भी अपनी जो वजन के बराबर, अगर जीवन में परिवार में कष्ट ज़्यादा है तो जितना आपका वजन है, आयु है, उसके हिसाब से या तो अपने वजन से या अपनी आयु से उतने गुना आप चावल का दान कर सकते हैं। इसको तुला दान कहा गया है। और श्राद्ध पक्ष में चावल की खरीदारी अत्यंत शुभ होती है। तो दोस्तों, ये तो ही पहली चीज़। दूसरी चीज़ है काले तिल। कहते हैं तिल तिल कहने से भी पाप मुक्त और निरोग हो जाता है मनुष्य, और जो इसका सेवन करता है वो भगवान की, विष्णु की, सूर्य की और शनि की पूजा करता है। और तिल कितना फायदेमंद हो सकता है इसका वर्णन भी नहीं किया जा सकता। तो पितृपक्ष के दौरान बिना काले तिल के पितृ की शांति होती ही नहीं है। पितृ पूजा में काले तिल का बहुत बहुत महात्म्य है और इस दौरान आपको काला तिल ज़रूर खरीदना चाहिए और तिल खरीदने से पितृदोष से मुक्ति भी मिलती है। कुंडली में शनि के दोष हो, शनि की साढ़े साती हो, ढैया हो, तो नदी में काले तिल आपको प्रवाहित करने चाहिए। एक मुट्ठी काला तिल ले लीजिए, उसको अपने सिर से उल्टा घुमा लीजिए और फिर उसको बहते जल में आप अपने पितृ का नाम लेते हुए अर्पित कर दीजिए। सिर्फ पितृ शांत नहीं होते, शनि शांत नहीं होते, राहु केतु और के भी बुरे प्रभाव खत्म हो जाते हैं। काल सर्प योग हो, कुंडली में पितृ दोष हो, ये सभी में ये उपाय कारगर होता है। तीसरा है जौ। दोस्तों, धरती का पहले अन्न के रूप में जौ को जाना गया है और पितृ पक्ष के दौरान आप इसकी खरीदारी करते हैं तो कहते हैं कि पितृ बहुत प्रसन्न होते हैं, आपकी आर्थिक परेशानियों को दूर करते हैं। और पितृ पक्ष में आपको जौ से हवन करना चाहिए। एक मुट्ठी जौ लेकर के आप उसको अपने घर में पूरा घुमा लीजिए, फिर उसको रख लीजिए एक प्लेट में। उसमें आप चाहें तो हवन की समिधा, लकड़ी आदि या आप हवन सामग्री मिला सकते हैं और थोड़े से घी और गुड़ के साथ ओम सर्वेभ्यो पितृभ्यो नमो नमः, ओम सर्वेभ्यो पितृभ्यो नमो नमः ऐसा बोलते हुए आपको इसको अग्नि में आहुति देनी चाहिए। इससे आपके घर में जो भी नकारात्मक ऊर्जाएं हैं वो सभी दूर होते हैं। राहु देश दोष से परेशान हैं तो भी ये बहुत उपाय कारगर होता है। आप चाहें तो एक मुट्ठी जौ को तिल, दुर्बा, कच्चा दूध और कोयले का एक टुकड़ा लेकर बहते जल में भी अपने पितृ का ध्यान करते हुए बहा सकते हैं। और ज़्यादा परेशान हैं तो एक मुट्ठी जौ लाल कपड़े में बांधकर रात को सिरहाने रखकर सो जाइए। सुबह उठकर पशुओं को खिला देना चाहिए या प्रवाहित कर देना चाहिए। और दोस्तों जौ का दान करें। बात करते दोस्तों चौथी चीज़, वो है उड़द की दाल। उड़द की दाल को आश आ, चावल की भांति ही आत्मा के पोषण का प्रतीक माना गया है और श्राद्ध में पितरों को इन्हें चढ़ाने से इनकी भूख शांत होती है, मन और आत्मा दोनों से पितरों और पूर्वजों को शांति मिलती है। और <clears throat> ये सात्विक है, आसानी से पचता भी है, पोषक तत्वों की भरपूर मात्रा होती है, सेहत को नुकसान नहीं करता। और कहते हैं पितृ पक्ष में खाना बनाने में अगर आप उड़द का इस्तेमाल करते हैं, उड़द के बड़े, उड़द की पकौड़ियाँ ये अपने पितरों को बना के खिलाते हैं तो इससे पूर्वजों का आशीर्वाद आपको मिलता है, आपके घर में सुख समृद्धि बनी रहती है और पूर्वजों के आशीर्वाद से दीर्घायु होते हैं, धन और वंश में वृद्धि होती है। अगली पांचवी चीज़ है तिल या चमेली का तेल। चमेली का तेल पितरों को अर्पित करने से वो तृप्त होते हैं, आत्मा को शांति मिलती है। इसलिए पितृपक्ष के दौरान चमेली के तेल की खरीदारी आपको अवश्य करनी चाहिए और उसका इस्तेमाल दान करने के बाद थोड़ा इस्तेमाल भी करना चाहिए। और तिल का तेल आप इस दौरान खरीद सकते, विशेष रूप से पितृपक्ष में हर दिन आपको तिल के तेल से पीपल के नीचे हो सके तो पीपल के नीचे, नहीं तो घर के दक्षिण दिशा में एक दीपक ज़रूर प्रज्वलित करना चाहिए। इससे असाध्य रोगों में अभूतपूर्व लाभ मिलता है, रोगी स्वस्थ हो जाता है। दोस्तों, पितृपक्ष में आपको पितृ के निमित्त नए वस्त्र भी खरीदने चाहिए और फिर उनको यथाशक्ति दान भी करना चाहिए। इससे आपके पूर्वज खुश होते हैं और आपको सुख शांति का आशीर्वाद प्रदान करते हैं। और इसके बाद जम करके खरीदारी कीजिए, आपके पितृ कभी भी आपसे नाराज़ नहीं होते हैं। दोस्तों, ये भ्रांति फैलाई गई है कि पितृपक्ष में खरीदारी नहीं करनी चाहिए, ये बिल्कुल बिल्कुल गलत है। आप कि, किसी भी दिन किसी भी प्रकार की खरीदारी कर सकते हैं। और बस ये ध्यान रखना है कि जी अगर आपके घर में कोई श्राद्ध की उस दिन तिथि है, कोई या पितृपक्ष में उस दिन आपके घर में किसी बड़े बुजुर्ग का श्राद्ध निकाला जा रहा है तो उसकी अवहेलना ना करें। पहले नियमों का पालन करते हुए उस दिन श्राद्ध को निकालें, उनको वस्त्र आदि अर्पित करें और इसके बाद आप स्वयं के लिए वस्त्र आदि की खरीदारी कर सकते हैं। तो कर लीजिए उपाय दोस्तों, खिलखिलाते रहे, मुस्कुराते रहे। माता रानी आप सभी की रक्षा करें, इसी सच्ची मनोकामना के साथ आज के लिए इतना ही। Take care friends, love you all. जय माता दी। छोटी छोटी बातें हैं, शेयर करने की कोशिश करती हूँ, स्वयं भी सुना करें और आपके आसपास जो भी फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन हैं, सभी लोगों से इन छोटी छोटी बातों को शेयर करते रहा करें, क्योंकि हमें नहीं पता कौन सा उपाय कब किसकी लाइफ बदल दे। So love you all friends, take care. जय माता दी। बम बम भोलेनाथ की जयकारा, शेरा वाली दा बोल सांचे दरबार की जय। अपने अपने पितर पितरानी की जय।